सुप्रीम कोर्ट ने कावड़ यात्रा में दुकानदारों को ये आदेश निर्देश जारी कर दिए हैं कि नाम लगाना, नेम प्लेट लिखना ये कोई अनिवार्य नहीं है। उन्होंने कह दिया कि ये कोई अनिवार्य नहीं है और अपनी स्वेच्छा के आधार पर किसी को भी विवश नहीं किया जा सकता, किसी को भी दबाव डाल के ये नहीं कहा जा सकता कि तुम नेम प्लेट लगाओ। तो ऐसे में तमाम जो मुस्लिम दुकानदार हैं, तमाम जो फर्रुखुद्दीन अब्बास रहमान रहीम हैं, जो हिंदू नाम लिख कर जो है अपनी दुकानदारी वहां चला रहे थे, उन्होंने अपने नाम हटा लिए, क्योंकि उनको लगता है कि वो मुसलमान बनकर अगर मुसलमान के नाम से दुकान लगाएंगे तो फिर जो है उनकी दुकानदारी नहीं होगी। और ऐसी रिपोर्टें आने भी लगी हैं। तमाम ऐसे मुस्लिम दुकानदार हैं जो कह रहे हैं कि हमारी बीस परसेंट दुकानदारी हो रही है, तीस परसेंट दुकानदारी हो रही है, जहां पर वो सौ परसेंट तक की दुकानदारी करते थे। तो ऐसे में अब हिंदुओं को भी करना चाहिए। हिंदू जो दुकानदार हैं उन्हें अपने नेम प्लेट कतई नहीं हटानी चाहिए, क्योंकि ये सुप्रीम कोर्ट का आदेश कतई नहीं है कि आप अपने नेम प्लेट हटा दीजिए। सुप्रीम कोर्ट का ये आदेश किसी भी तरह से नहीं है कि आप अपने नेम प्लेट को लगाए तो आपके खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। वो स्वेच्छा पर सुप्रीम कोर्ट ने आदेश जारी कर दिया है, जिसे लगाना हो लगाए, जिसे ना लगाना हो ना लगाए, सरकार इस पर जबरदस्ती नहीं कर सकती। तो ऐसी स्थिति में मुस्लिमों ने अपने नेम प्लेट हटा लिए, लेकिन हिंदू जो दुकानदार हैं उन्हें अपने नेम प्लेट लगाए रखने चाहिए, उन्हें अपने नेम प्लेट लिखे रखने चाहिए। और उन्हें क्या-क्या करना चाहिए ये भी जानकारी जान लीजिए कि अगर कावड़ यात्रा निकल रही है, बड़ी संख्या में कावड़िए निकल रहे हैं, तो हिंदू जो दुकानदार हैं वो पताकाएं अपनी दुकान पर जरूर लगाएं। हिंदू जो दुकानदार हैं वो रोज शाम को सुबह अपनी दुकान पर आरती पूजन करें, घंटी बजाएं, शंखनाद करें और जहां पर भी वो तीर्थ स्थान पर, तीर्थ स्थल पर जाते हैं, जिस जगह पर, वहां पर दर्शन करने वाली जो फोटो हो उस फोटो को जरूर लगाएं। पूरी तरह से ये साबित कर दे, पूरी तरह से ये बता दे कि वो सना, सनातनी है, वो हिंदू धर्म को मानने वाले हैं, हिंदू धर्म संस्कृति को मानने वाले हैं। और उनके यहाँ जो सामान खरीदेगा, जो भी कांवड़िया उनके यहाँ से खरीदारी करेगा, तो कम से कम वो सामान जो है, वो वस्तु है, वो साफ सुथरी रहेगी, वो किसी भी तरह से खराब नहीं रहेगी, यानी अशुद्ध नहीं रहेगी। जैसा कि तमाम विशेष वर्ग के लोग जो सामान बेचते हैं, चाहे पूजन सामग्री बेचें, चाहे प्रसाद बेचें, चाहे खाने पीने की सामग्री बेचें, लेकिन उसमें अशुद्धता की पूरी गारंटी रहती है। तमाम वीडियो, जैसे मैंने पहले वीडियो में भी बताए कि थूक कर, पेशाब करके तमाम वीडियो वायरल होते हैं और इन वीडियो में ये साफ तौर पर दिखाया जाता है कि कैसे हिंदुओं के धर्म को भ्रष्ट करने की, यानी अशुद्ध करने की कोशिश की जाती है। तो अब अगर बड़ी संख्या में उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, तमाम जगहों से जहाँ जहाँ से कांवड़िया निकल रहे हैं, उन कांवड़ियों को स्वागत के लिए, अभिनंदन के लिए हिंदू जो दुकानदार हैं वो उनके आरती के लिए व्यवस्था करें, वो उनके पूजन की व्यवस्था करें, वो उनके तिलक की व्यवस्था करें, उन पर पुष्प भी अर्पित कर दें। 24 घंटे तो पुष्प नहीं अर्पित कर सकते, लेकिन 5-10 मिनट के लिए 20-50 रुपए का, 100 रुपए का फूल लेकर आएं और वो कांवड़ियों पर पुष्प वारिस करें। तो जो रहमान साहब हैं, जो रहीम साहब हैं, जो असलम साहब हैं, वो जब देखेंगे तो वो चौंक जाएंगे। कांवड़िया भी देखेंगे कि उनका स्वागत कौन कर रहा है, कांवड़िया भी देखेंगे कि उन पर पुष्प वर्षा कौन कर रहा है। तो ऐसे में कांवड़िए खरीदारी सिर्फ उन्हीं दुकानदारों से करेंगे जो उन पर पुष्प वर्षा करेंगे, जो उनको तिलक लगाएंगे और जो पूजा और आरती करते हुए दिखाई देंगे। तो अगर सभी दुकानदारों ने ये तय कर लिया कि वो इस नियम का पालन करेंगे, जो जो चीज़ें बताई गई हैं उन पर वो दृढ़ विश्वास के साथ काम करेंगे, तो उनकी दुकानदारी बहुत अधिक होगी, वो आर्थिक रूप से मजबूत होंगे, आर्थिक पक्ष उनका बहुत ज़्यादा मजबूत होगा। और आज ज़रूरत है, आज ज़रूरत है जो दलित है, पिछड़े हैं, जो रेहड़ी पर, फुटपाथ पर दुकानें लगाते हैं, जो छोटे-छोटे वस्तु और सामान बेचते हैं, उन सबको आर्थिक रूप से मजबूत होना बहुत जरूरी है। क्योंकि आपके व्यापार में, आपके कारोबार में लोग घुस रहे हैं, ऐसे लोग घुस रहे हैं जो वैसे तो कह दो कि मंदिर के सामने खड़े हो जाओ, मंदिर के सामने हाथ जोड़ लो, तो वो कहेंगे कि हमारा धर्म भ्रष्ट हो जा रहा है, हम गैर हिंदू हैं, हम हाथ नहीं जोड़ते, हमारे यहाँ पर हाथ जोड़ना, पूजा करना ये मना है, ये अपराध है। लेकिन जब आर्थिक रूप से उन्हें मजबूत होना होता है, जब कमाई का मौका लगता है, तो फिर वो मंदिर के सामने खड़े हो जाते हैं। फिर वो मंदिर के सामने खड़े होकर प्रसाद और पूजन सामग्री भी बेचते हैं। तो कम से कम इनकी पोल तो खुलनी चाहिए, सामने साफ आना चाहिए। जैसा धीरे धीरे Yogi Adityanath के आदेश के बाद से जब नेम प्लेटें लगनी शुरू हुई, तो मुजफ्फरनगर जैसे क्षेत्र में जहां पर पंद्रह पंद्रह बीस बीस ऐसी दुकानें थी जो गर्ग की थी, अग्रवाल की थी, मित्तल की थी, और जब पोल खुला, जब उन पर नेम प्लेट लिखा गया, आदेश के कारण से सख्ती हुई, तो पता चला उस पे रहीम है, अब्बास हैं, इश्तियाक हैं, तमाम ऐसे नाम खुलकर सामने आने लगे। और उससे साफ तौर पर यह पता चलने लगा कि बड़ी संख्या में मुस्लिम पूरे देश में नाम बदलकर, पहचान छिपाकर दुकानदारी कर रहे हैं, वो हिंदू समाज को गुमराह करने की कोशिश कर रहे हैं। अब एक बात और समझ में आती है कि आप कहते हो कि आप ईमान के पक्के हो, आप अपने ईमान में और अपने कारोबार में बड़े ईमानदारी से काम करते हो। तो अगर आप अपने ईमान के बहुत पक्के हो, आप ईमानदारी से काम करते हो, आपके अंदर सच्चाई है, आपके अपने अंदर अपने देश धर्म के प्रति, देश तो मत मानो क्योंकि देश तो कई बार मानते नहीं हो आप, धर्म से ऊपर देश को लाते नहीं हो, तो अगर आप अपने धर्म को ही मानते हो तो क्या आपके धर्म में ये कहा गया है कि आप देव स्थान पर जाएं, देव स्थलों पर जाएं और वहां पर कलावा बांधकर तिलक लगाकर वहां पर जाकर सामान बेचें, वस्तुओं को बेचने का काम करें? क्या ये आपके धर्म में सिखाया गया है, बताया गया है? तो इसका मतलब साफ तौर पर यह पता चलता है कि आप सिर्फ और सिर्फ गुमराह करते हैं, सिर्फ और सिर्फ लोगों को ठगने का काम करते हैं। आपका उर्स होता है, आपके मेले होते हैं, आपके तमाम जगहों पर होते हैं, तो पहले तो हिंदू दुकान लगाता नहीं। अगर कुछ परसेंट, एक दो परसेंट हिंदू दुकान लगाता भी है तो उसने कभी ऐसा नहीं किया होगा कि उसका नाम राम है तो उसने रहीम रख लिया हो, अगर उसका नाम मुकेश हो तो मुख्तार उसने नाम रख लिया हो। ऐसा वो करता ही नहीं। जो उसका एक्चुअल नाम होगा, जिस नाम से उसके प्रतिष्ठान होंगे, उसी नाम से उस वो दुकानदारी को चलाता है, उसी नाम से वो सामान वस्तु बेचता है। हाँ, कई बार तो आप लोग ये भी कर देते हो कि अपने क्षेत्र में उसे कलावा लगाने बांधने नहीं देते हो, कई बार तो उसे तिलक लगाने को भी नहीं देते हो। तो वो अपनी ईमानदारी से काम करता है हिंदू समाज, सनातनी समाज, लेकिन आप अपनी ईमानदारी से काम नहीं करते हो। आपको सोचना पड़ेगा कि आपका ईमान, जिस ईमान के नाम पर आप जानते हो कि पूरी दुनिया में आपका धर्म बहुत बड़ा है, तो वो ईमान किस जगह चला जाता है, कहाँ पर चला जाता है, वो ईमान क्यों डग डगमगाने लगता है? आप मंदिर के सामने खड़े हो जाते हो, आप धार्मिक जो चीज़ें होती हैं उनको स्पर्श करते हो, और जब वैसे आपको स्पर्श हो जाता है तो आप फतवा जारी करना शुरू कर देते हो कि नहीं, हमें अपवित्र कर दिया गया। तो इसमें बचाव सिर्फ एक ही तरह से है, एक ही रास्ता है। हिंदू समाज के दुकानदारों को, जो सनातनी है, वो दुकानदार अपने दुकान के आगे नाम लगाएं, नेम प्लेट लिखें, आरती पूजन करे, पुष्प वर्षा करे, और जब भी कांवड़िया निकले रास्ते में तो पूरे दिन में नहीं, लेकिन बीच बीच में हर हर बम बम, जय जय बोले, जय जय श्री राम आदि जो नारे हैं, जो जय घोष हैं, उस जय घोष के माध्यम से वो कांवड़ियों का उत्साहवर्धन करें, उनमें जोश बढ़ाएं। जब आप जय घोष लगाओगे, जय श्री राम, हर हर बम बम, तो बगल वाले जो रहमान भाई हैं, सलीम भाई हैं, वो भी मजबूर होंगे, क्योंकि उन वो दुकानदारी में बहुत चालाक रहते हैं, वो दुकानदारी में और कमाने में बहुत कुछ भी करने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो ऐसे स्थिति में हो सकता है उनके मुंह से भी जय जय श्री राम, हर हर बम बम, जय भोले की उनके मुंह से भी निकल जाए। तो इसलिए हिंदू जो दुकानदार हैं, सनातनी जो दुकानदार हैं, उन पर सुप्रीम कोर्ट का कोई आदेश नहीं है कि वो नाम ना लिखें, नेम प्लेट ना लगाएं, वो नेम प्लेट।